आज हम एक अद्भुत जीव के बारे में जानेंगे। आज बात करते हैं कच्छूओं के बारे में। ये छोटे धीमे लेकिन बेहत दिल्चस्प जीव हैं। ये खोली वाले रेंगने वाले जीव कमाल के होते हैं। इनकी धीमी चाल और शांत स्वभाव इन्हें और भी खास बनाते हैं। ये पूरी दुनिया में रहते हैं। चाहे वो मीठे पानी की जीले हो या खारे पानी के समुद्र कच्छूओं हर जगह पाए जाते हैं। रेगिस्तान से लेकर समुद्र तक कच्छूओं हर जगह फलते भूलते हैं। इनकी अनुकूलन ख्शमता अद्वितिय हैं। इनके बारे में सबसे मज़ेदार बात क्या है? इनका खाना, कच्छूओं खाने के मामले में बहुत विविधता रखते हैं। कचुए अचार नहीं खाते, लेकिन वे क्या खाते हैं या इस बात पर निर्भर करता है कि वे कहां रहते हैं और उनकी प्रजाती क्या है? कुछ कचुए केवल पौधे खाते हैं, कुछ कचुए पूरे शाकाहारी होते हैं, जैसे कि ये जो घास चर रहे हैं, जबकि कुछ मांसाहारी भुजन पसंद करते हैं, ये पानी के नीचे शिकार करते हुए देखे जा सकते हैं, और कुछ ऐसे भी होते हैं, जो दोनों तरह का खाना पसंद करते हैं ये पौधे और कीड़े दोनों का आनंद लेते हैं कच्छों की यह विविधता उन्हें और भी रोचक बनाती है जमीन पर रहने वाले कच्छों जैसा कि उनके नाम से पता चलता है अपना ज्यादातर समय पानी से बाहर बिताते हैं आप उन्हें जंगलों, घास के मैदानों और यहां तक की रेगिस्तानों में घूमते हुए पाएंगे ये लोग शाकाहारी होते हैं मतलब ये अपनी उर्जा पौधों से प्राप्त करते हैं इनके खाने में हरी सबजियां जैसे लेट्यूस, पालक और केल शामिल हैं इन्हें स्ट्रॉबेरी, खर्बूजे और केले जैसे फल खाना भी बहुत पसंद होता है कभी-कभी ये फूल भी खा लेते हैं अब चलो पानी में रहने वाले कच्छूओं की दुनिया में गोता लगाते हैं ये लोग नदियों, जीलों और समुद्रों को अपना घर कहते हैं चूँकि ये अपना ज्यादातर समय पानी में बिताते हैं इसलिए इनका खाना जमीन पर रहने वाले कच्छूओं से थोड़ा अलग होता है पानी में रहने वाले कच्छूओं सर्वाहारी होते हैं मतलब ये पौधे और जानवर दोनों खाते हैं मचली, कीडे और कैंचूओं इनके कुछ पसंदीदा खाने हैं इन्हें शैवाल और अन्य जलिये पौधे खाना भी पसंद होता है कच्छूओं के खाना, खाने के साथ मस्ती कच्छूओं न केवल अपने भोजन का आनंद लेते हैं बलकि वे इसे एक खेल की तरह मानते हैं क्या आप जानते हैं कि कुछ कच्छूओं के खाने के तरीके बहुत ही अनोखे होते हैं उदाहरन के लिए कुछ कच्छुए अपने भोजन को पकडने के लिए विशेश तक्णिकों का उपयोग करते हैं। Snapping कच्छुए शिकार को पकडते समय अपनी बिजली की तेज रिफलेक्सिस के लिए जाने जाते हैं। वे अपने शिकार को पकड़ने के लिए बहुत ही तेजी से प्रतिक्रिया करते हैं। वे पानी में छिप कर इंतजार करते हैं और फिर जपट्टा मारते हैं। यह उनकी शिकार करने की एक अद्विती अशैली है। वे अविश्वस्निय गती से अपना भोजन पकड़ लेते हैं। उनकी यह गती और सटीक्ता उन्हें एक कुशल शिकारी बनाती है। लेदर बैक समुद्री कच्छुओं को जेली फिश बहुत पसंद होती है। वे जेली फिश को अपने मुख्य आहार के रूप में खाते हैं। वे अपना पसंदीदा भोजन खोजने के लिए समुद्रों में हजारों मील की यात्रा करते हैं। इसे कहते हैं लगन। उनकी यह यात्रा उनके धैर्य और समर्पन को दर्शाती है। कच्छुए वास्तव में अद्वितिये और रोचक चीव हैं। कच्छुए के दांत? नहीं, आपको यह जानकर हैरानी हो सकती है कि कच्छुओं के दांत नहीं होते हैं। इसके बजाए उनके पास मजबूत चौँच जैसा मूह होता है जो उन्हें अपने भोजन को काटने और फाड़ने में मदद करता है। उनकी चौँच अलग-अलग आकार और साइज की होती हैं जो उनके खाने पर निर्भर करती है। उदाहरण के लिए बहुत सारे पौधे खाने वाले कच्छों की चौँच कठोर पत्तियों को फाड़ने के लिए दांते दार होती हैं जबकि ज्यादा तर मास खाने वाले कच्छों की चौँच मास को चीरने के लिए नुकीली होती है। विविधता का जश्न कच्छूओं की दुनिया में आपका स्वागत है, जहां हर प्रजाती अपने अनोखे तरीके से जीवन जीती है। हरी पत्तियों से लेकर रसीले कीडों तक कच्छूओं के खाने की आदतें बेहत विविध हैं। कुछ कच्छूओं के खाने की दुनिया विविधता से भरपूर है, वे अपने भोजन को बड़े ही अनोखे और दिल्चस्प तरीकों से खाते हैं। जीवों को बेहतर ढंक से समझने में मदद मिलती है। उनके भोजन की पसंद, उनके पर्यावरन और जीवन शैली के बारे में बहुत कुछ पताती है। तो अगली बार जब आप किसी कचुए को देखें, चाहे वह गाजर खा रहा हो या मचली को काट रहा हो, तो उसकी अनोखी खाने की आदतों पर धान में। प्रकृती के अजूबों और उसके विविध स्वादिष्ट व्यंजनों की सराहना करने के लिए कुछ समय निकाले। कच्मों की यह विविधता हमें प्रकृती की अद्भुत रचनात्मक्ता का एहसास कराती है। वह क्या अद्भुत जीव है। उनकी विविधता और अनोखी जीवन शैली हमें सिखाती है कि हर प्राणी का अपना महत्व है।